वहां तक जा रहा है बूर्च ख़लीवा बन रहा है देखो इतनी उंची चीज क्या हो सकते हैं जमीन से लेके वहां तक कर दिया था लेकिन चाय पिना बाकिया क्यों अपी तक बने ही नहीं है जब बनेगी तक प्यूंगा ना तो फिलाल को चाय बन रही है उसके बाद चाई पी तो है और यह देखो अब भी सोया हुए मेने पंखा बन कर दिया मच्छर कातेंगे ना तो अपने आप उट जाएगा तो यह यह सा गरता हुए मच्छर काते और उठे है तो में ना पंका बन कर दिया है तो मस्त अभी सुभी हो रखे बाहर अब तो कितने बज़े साथ 45 और यह तो मतलब दिन तो नहीं कह सकते सुभी कह सकते तो गाइस यहां पर बन रहे थे अपने ब्लेक कॉफी नहीं ब्ले यह देशी गाई का दूद्य हमारे पास देशी गाई मस्त पिए एंगे इसको सुभे सुभे तो गाइस अपने मस्त चाय बन के रेली है यह तो नहीं हो चाई देख सकते आप मस्त चाईबाई पिए निकल्चुके थे और गेखे सामने तलाव उसकी आगे पहाड बीची में पेड़ वह चारों तरफ कोराई कोरा वाँ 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 शुभे सुभे का मोसम बहुती क्लीन और बहुती मतलब बहुती मस्त हो रखा है इसलिए तो सुभे बोलने का मन करता है गुड मोर्निंग शुप प्रभाद कितना अच्छा लगता है और गाईस हम जा रहेते हैं सुभे सुभे मंदीर भग्वान जी के दर्शन करने के लिए तो हमने सवाचा कि सुभे सुभे चलते हैं तो फिलान मस्त अभी सुभे सुभे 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 सुभ तो गैस मंदीर से दर्शम करके तो आपस आ चुके थे लेकिन अब मुझे फूप लग रही है तो खाना खाते और मैंने विजस्ट ना भी लिया है मस्क थंदेपानी से अब यहां पर बेटा था और मैंने अच्छानग देखा आप लगों को दिखाता है यह किस तरह बेठा हुआ है और पिचर देख रहा है यह देखो वाई परहजान क्यों करता है मुवी का नाम देखना है अच्छी है लेकिन मेरे कला समझ में नहीं आ रहे हैं ऐसे बेठा कोन ह है जैनल करता है अच्छानग देखा देखो सामने केसा देख रहा है एकदम कॉमेड़ी लग रहा है आप अभी अभी बहुत अश्यारी है हुआ है तो गाइस यहां पर हमारे बन रही है पर यहां पर बन के चाई इमेराख पोмет यार मस्त अपनी चाय बन करती है मुं धूल यार कम हो जा हो गई फिर से हो जा पंजा बंजा बंजा बन गई अपनी चाय तो गैस अभी बन करते इसको अभी मस्त पिते हैं चाय साम की साम की चाय मिल जाए ना गाइस मैंड फ्रेश हो जाता है तो गाइस हमारे यहां एसी प्लेट होती है और कफ भी मतलब बहुत शारे लेकिन देखो एसी प्लेट में हम चाय पीते मस्त वाव ठंडी एकदम जल्दी ठंडी मतलब कम्प्रीटली हो जाती है आराम से अभी मतलब जस्त में हम निकलेते बाहर और मेरा फोन में चार्जर में लगाय था तो भूल गया है तो फिलाल शंजे का फोन लिया है लोग बनाने के लिए कि आइप अच्छी को लेटी आए पता नहीं कासित आएगि मेरे फोन में यility यही बहुत अच्छी आती है तो आइओ मस्त अच्छी आए हाशा करता हूं तो सामका व्युक्त को दिखाता तो यहां से रास्ता है और मस्त दिख रहा है देखो अधा लेता हूं तो थोड़ा अच्छा दिखेगा कर देखो चारो तरफ और यह बादल है देखो चारो तरफ कुछ भी नहीं है बीच में रास्ता है यह हम जा रहे बस संजे के फॉन चाज शूट करना पड़ रहा है मस्त आएगा तो मस्त आरहा है अच्छी तरी के चलते जो गाईस यह है गाउं के स्कूल जो में खतम करेंगे लेकिन बहुत मतलब बहुत बड़ा खमबाई एक दम बहुत ही मतलब यह वायर है ना वायर की वजह से मतलब वह चारों तरफ मतलब एक दम सिधा खड़ा है वरना वह एक दम पतला है अब यह को अब है थोड़े जाएं तो अबहुत है कोई बात नहीं लेकिन यह देखो वहां तक जा रहा है वुर्ज खलीपा बन रहा है देखो इतनी उंची चीस क्या हो सकते हैं सब्सक्रेश्च कर दो लेकिक कर दो जाने तो तरफ खेत हैं और इस थरफ खेता गए तरह ऊटे के खेते हैं हमारी यह तो यह तो इसाही के बच्चो के स्कूल बंद हो गई बंपर आ गई और यह चारो तरफ खेते हैं गाव में गाव का सामका व्यू देखो ना कोई आवाज ना कोई मतलब कुछ भी नहीं सिर्फ और सी बट्स के आवाज आती है सामको बस और तो किसी शीच की आवाज है नहीं आती है इस तरफ भी देख लो सामने बड़ी वाली गाड़ी आ रही है कि यहां पर यह बाइक स्टार्ट हो गई बहुत ही पानी वाले रास्ते से जाना पड़ रहा है हमें चारों तरफ फानी पानी यह देखो लेकर रास्ता बहुत मस्ते है कि यह देख लेकिन आते आते हैं में बहुत ही लेट हो चुके थे और अंधेरा भी काफी हो चुका था हमारी गाड़ी के लैट भी थी वह कम दिखाई दे रहे थी तो हमने सोचा कि जड़ी जड़ी घर पहुंच जाते हैं उसके बाद आपको मिलते हैं तो फाइनली गाइस आप हम पहुच चुके थे काफी मतलब बहुत ज़्यादा लेट हो गए थे अंधेरा भी हो गया था त बुलनेग